Namaskar Doston, kangana ranaut को राजनीति में आए हुए अभी जुम्मा जुम्मा चार दिन ही हुए हैं, लेकिन इस वक्त वो भारतीय जनता पार्टी की सबसे बड़ी मुसीबत बन गई हैं। कंगना ने भले ही भारतीय जनता पार्टी के लिए मंडी की सीट जीत ली हो, लेकिन अब कई सीटें हारने का कारण भी kangana ranaut ही बनती हुई नजर आ रही हैं। उनके किसानों वाले बयान के बाद भारतीय जनता पार्टी हरियाणा चुनाव में घिरी हुई है। हालांकि दोस्तों, कंगना भारतीय जनता पार्टी की ऐसी पहली महिला Politician नहीं है जिन्होंने भारतीय जनता पार्टी को मुसीबत में डाला है। इससे पहले भी कंगना जैसी कई महिला राजनेता भाजपा को मिली हैं, जिनका फैलाया रायता समेटना भारतीय जनता पार्टी के लिए मुसीबत बन चुका है। इस लिस्ट में सबसे पहले नंबर पर अगर बात की जाए तो नाम आता है स्वाति सिंह का। साल 2017 में यूपी विधानसभा चुनाव होने वाले थे। इसी बीच भारतीय जनता पार्टी के तेज तर्रार नेता दयाशंकर सिंह ने मायावती पर एक भद्दी टिप्पणी कर दी थी। तब उन्होंने मायावती की तुलना एक वैश्या से की थी। दयाशंकर के इस बयान को बसपा ने दलित विरोधी बयान बताया था। डैमेज कंट्रोल करने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने दयाशंकर सिंह को पार्टी से निलंबित भी कर दिया था। इस दरमियान बसपा के कुछ कार्यकर्ताओं ने दयाशंकर की पत्नी और बेटी पर विवादित टिप्पणी कर दी, जिसके बाद दयाशंकर सिंह की पत्नी स्वाति सिंह ने खुद मोर्चा संभाल लिया था। वो सड़कों पर उतर आई थी, प्रदर्शन कर रही थी। हालांकि अभी तक स्वाति सिंह का राजनीति से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं था, लेकिन इस मामले में स्वाति की एंट्री होते ही भारतीय जनता पार्टी फ्रंट फुट पर आ गई। पूरे चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने स्वाति सिंह को खूब प्रमोट किया। फिर 2017 में जब यूपी में bjp की सरकार बनी तो स्वाति को मंत्री भी बना दिया गया। स्वाति सिंह पूरे पांच साल तक मंत्री रही। हालांकि इस दौरान उनकी वजह से कई मौके ऐसे आए जहां पर भारतीय जनता पार्टी की खूब फजीहत भी हुई। मंत्री रहते स्वाति एक बार एक बियर शॉप के उद्घाटन करने पहुंच गई थी। जब मीडिया में खबर छपी तो स्वाति सिंह को काफी ट्रोल किया गया। भारतीय जनता पार्टी पर सवाल भी उठे, आम आदमी पार्टी ने भी कई सवाल उठाए, लेकिन इस खबर के सामने आने के बाद से ही भारतीय जनता पार्टी ने स्वाति सिंह से किनारा कर लिया था। दोस्तों, इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर नाम आता है nupur sharma का। इन्हें तो आप जानते ही होंगे। इस वक्त nupur sharma कहाँ है किसी को पता नहीं। मीडिया में अब वो कम ही नजर आती हैं, सोशल मीडिया पर भी एक्टिव नहीं रहती हैं। आज से तीन साल पहले नुपुर भारतीय जनता पार्टी की स्टार प्रवक्ता हुआ करती थी। nupur sharma भारतीय जनता पार्टी की प्रवक्ता के तौर पर एक टीवी डिबेट में हिस्सा लेने गई थी, जब उनकी पूरी राजनीति बदल गई। अपनी इसी डिबेट के दौरान उन्होंने पैगंबर मोहम्मद को विवादित टिप्पणियां कर दी थी। उस वक्त काशी मथुरा के विवाद पर चर्चा चल रही थी। उनकी टिप्पणी को सोशल मीडिया पर शेयर किया गया और काफी मुसलमान इस मामले पर भड़क गए थे। उन्होंने पैगंबर मोहम्मद पर इस तरीके की टिप्पणी का विरोध किया था। कई सवाल भारतीय जनता पार्टी पर भी उठे थे। भाजपा तब बैकफुट पर आ गई थी। तब यूपी के विधानसभा इलेक्शन सर पर थे। ऐसे में डैमेज कंट्रोल करने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने उन्हें तुरंत छह साल के लिए निलंबित कर दिया था। nupur sharma को तब भारतीय जनता पार्टी ने अपना फ्रिंज एलिमेंट भी बताया था। अब दोस्तों, इस लिस्ट में अगर pragya thakur का नाम ना आए तो ये लिस्ट पूरी ही नहीं हो सकती है। जी हाँ, इसीलिए तीसरे नंबर पर pragya thakur के बारे में बात करेंगे, जिनकी वजह से खुद प्रधानमंत्री narendra modi को सफाई देनी पड़ी थी और ये कहना पड़ा था कि मैं उन्हें दिल से माफ नहीं कर पाऊंगा। दोस्तों, बात है साल 2018 की, जब भारतीय जनता पार्टी ने मालेगांव विस्फोट में आरोपी रही pragya thakur को मुख्य धारा की राजनीति में लाने का फैसला किया था। साध्वी के नाम से मशहूर pragya thakur को भारतीय जनता पार्टी ने 2019 के लोकसभा चुनाव में भोपाल से मैदान में उतारा था, जबकि कांग्रेस ने इस सीट पर पूर्व सीएम दिग्विजय सिंह पर दांव चला था। हालांकि हिंदुत्व के मुद्दे को भुनाने में bjp सफल रही और pragya thakur bjp से सांसद बन गई। प्रज्ञा सिंह ठाकुर के जरिए भाजपा ने हिंदुत्व और तुष्टिकरण की राजनीति को साधने की पूरी कोशिश की। शुरुआत में प्रज्ञा हिंदुत्व और उससे जुड़े मुद्दों पर जमकर बोलती रही। प्रज्ञा की एंट्री ने bjp को फायदा भी पहुंचाया और पार्टी भोपाल की सीट बड़ी मार्जिन से जीत गई। तुष्टिकरण की राजनीति खूब काम कर रही थी, लेकिन इसके बाद प्रज्ञा के बयान से bjp की मुश्किलें बढ़ने लगी। प्रज्ञा ने पहले महात्मा गांधी पर विवादित टिप्पणी की और साथ ही गोडसे को सही ठहरा दिया। मामले में जब भारतीय जनता पार्टी की किरकिरी शुरू हुई तो प्रधानमंत्री narendra modi ने खुद आगे आकर मोर्चा संभाला। प्रधानमंत्री मोदी ने एक इंटरव्यू में कहा था कि प्रज्ञा को कभी माफ नहीं करूंगा। इसके बाद भाजपा ने प्रज्ञा सिंह ठाकुर का किनारा कर दिया था और तब से pragya thakur अपनी जगह बनाने की कोशिश तो करती नहीं, लेकिन आ नहीं पाई। इन तमाम महिला राजनेताओं से किनारा करते करते भारतीय जनता पार्टी कब kangana ranaut तक पहुंच गई, किसी को पता नहीं चला। बड़ा सोच समझ कर उन्हें सांसद बनाया गया था, लेकिन सांसद बनते ही कंगना भारतीय जनता पार्टी के लिए एक के बाद एक चुनौतियां खड़ी करने लगी। पहले उन्होंने आंदोलनकारी किसानों को हत्यारा और बलात्कारी बताया। कंगना के किसान आंदोलन को लेकर दिए गए इस बयान पर बवाल खत्म हो ही नहीं पाया था, लेकिन उसी बीच उन्होंने एक और दूसरा बयान दे डाला। तीन कृषि कानून वापस लेने की बात कह गई कंगना। पहले बयान के लिए भाजपा ने नोटिस जारी किया था, तो दूसरे बयान के लिए भाजपा के प्रवक्ता खुद आगे आकर सफाई देने लगे। ये कहा गया कि उनके बयान से पार्टी का लेना देना नहीं है। भाजपा बार बार कंगना से किनारा करती रही, लेकिन वो अपनी जुबान पर कंट्रोल नहीं कर पाती हैं, जिसकी वजह से अब हरियाणा के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी से किसान नाराज नजर आ रहे हैं, जिसका खामियाजा भी भाजपा को भुगतना पड़ेगा विधानसभा चुनाव में। कंगना के मामले में भाजपा का कोई भी डैमेज कंट्रोल काम आता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। हरियाणा में पहले से चल रही सत्ता विरोधी लहर में कंगना के बयान ने आग में घी डालने का काम किया है। ऐसे में लगता है कि कंगना की जो पॉलिटिकल लॉन्चिंग की गई है, उससे अब भारतीय जनता पार्टी पछताती हुई नजर आ रही है। आपको क्या लगता है, अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में लेकर जरूर बताएगा। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। मेरा नाम है फरीन अंसारी। आप रहें स्वस्थ मस्त, बस यही है दुआ हमारी। नमस्कार।